हाय एवरीवन, मेरा नाम है Seep Pahuja and I am a biology educator with Unacademy. आज मैं आपके लिए एक बहुत ही गुड न्यूज़ लेके आई हूँ। गुड न्यूज़ उन बच्चों के लिए जो बच्चे neet देना चाहते हैं, गुड न्यूज़ उन बच्चों के लिए जो बच्चे सीबीएसई बोर्ड में अपीयर होने वाले हैं इस साल। गुड न्यूज़ ये एक सिर्फ ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट के लिए नहीं है, गुड न्यूज़ ये एक हर उस बच्चे के लिए है, चाहे वो ड्रॉपर है जो neet का एग्जाम 2022 में देना चाहता है, क्योंकि सबको इंतजार था कि सीबीएसई अपनी डेट शीट कब से स्टार्ट कर रहा है, यानी कि टर्म 2 कब से स्टार्ट हो रहे हैं। सो आज ही नोटिफिकेशन आया है सीबीएसई की ऑफिशियल वेबसाइट पे that they are going to start term 2 examination from 26th of April. As you can see, term 2 के एग्जाम कब से स्टार्ट होने वाले हैं, 26th of April. अभी उन्होंने पूरी डेट रिलीज, पूरी डेट शीट रिलीज नहीं की है कि किस किस गैप में पेपर होंगे आपके, बट यस ये क्लैरिटी हमारे पास आ चुकी है कि टर्म 2 के एग्जाम, देखो उन्होंने पहले बोला था टर्म 1 में कि पेपर अप्रैल या मई में ही होगा, ऐसा ही हो रहा है, पेपर अप्रैल में ही स्टार्ट हो रहे हैं। 26th of April को आपका पहला पेपर होगा। ये क्या मैं थ्योरी की बात कर रही हूँ या फिर मैं ये प्रैक्टिकल्स की बात कर रही हूँ? I am here talking about the theory examination. Practicals का इन्फॉर्मेशन वो बाद में देंगे। थ्योरी का जो पेपर होगा वो आपका चालू होगा 26 ऑफ अप्रैल से, पहला न्यूज़। दूसरा न्यूज़ ये है कि ये पेपर आपका ऑनलाइन मोड ना होकर किस मोड में होगा, ऑफलाइन मोड में होगा। They have very specifically clarified it कि the term 2 examination is going to happen in offline mode because as you know the situation of Covid is slowly and slowly fortunately improving in our country. तो पेपर अब ऑफलाइन हो सकते हैं एटलीस्ट तब तक तो ठीक है। और उन्होंने बताया कि पेपर का जो पैटर्न होगा वो वैसा ही होगा जैसा वो सैंपल पेपर रिलीज करते हैं अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो टर्म 2 का पेपर का pattern we have to refer to to the sample paper hosted on the board's website only. Yes, अगली उन्होंने खबर बताई कि यार ऑफलाइन होगा तो कहाँ जाके देना रहेगा। जैसे पास्ट में पेपर होते आ रहे हैं आपके ऑफलाइन मोड में कि सेंटर होता है, एक जगह का प्रॉपर सेंटर बनता है, सारे बच्चे सेंटर में पेपर देने जाते हैं, बिल्कुल वैसा ही होगा that student will appear in the allotted examination centre as, uh, they were appearing in the preceding years, right. अब डेट शीट कब आएगी? डेट शीट के लिए उन्होंने स्पेसिफिकली मेंशन किया कि यार किसी भी मिस इन्फॉर्मेशन पे बिलीव ना किया जाए, डेट शीट वो अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे रिलीज करेंगे and the official website is W W W dot C B S E dot nic dot in. देखिए ये गुड न्यूज़ ट्वेल्थ क्लास वाले के लिए तो है ही है, चलो उसे सीबीएसई की क्लैरिटी मिल गई कि टर्म 2 जिसमें आधा ही सिलेबस आना है वो होने वाला है ट्वेंटी सिक्स ऑफ अप्रैल से। अब बात करते हैं बेटा वो सारे बच्चे जिन्होंने बोर्ड्स देने हैं। बोर्ड्स तो तुम दे दोगे ट्वेंटी सिक्स ऑफ अप्रैल से। बात करते हैं उन बच्चों की जिन्होंने neet देना है। देखिए आप जानते हैं कि neet यूजुअली किस महीने में होता है। neet का जो यूजुअल डेट है that is in the month of May.
बट क्या अब मई में neet हो सकता है? नहीं हो सकता, क्योंकि आपके पेपर अगर ट्वेंटी सिक्स ऑफ अप्रैल से स्टार्ट होंगे, मैं कम से कम भी लगाऊं तो टेंथ ऑफ मई या फिर फिफ्टींथ ऑफ मई तक चलेंगे। तो मई में बेटा पेपर होने के चांसेस नहीं है, क्योंकि सीबीएसई के अराउंड, अराउंड बेटा 45 टू 50 डेज के बाद आपका neet का पेपर चालू होता है। ठीक है, सीबीएसई एग्जाम के अराउंड 50 दिन के बाद या 45 डेज के बाद मिनिमम neet का पेपर हो सकता है। तो अगर फिफ्टींथ ऑफ मई को आपके बोर्ड्स खत्म हो रहे हैं तो उससे 45 डेज अगर तुम लगा लोगे, that means somewhere around thirtieth of June, यानी कि पेपर ना आपका मई में होगा, पेपर ना ही जून ट्वेंटी फिफ्थ तक तो बेटा होने के चांसेस नहीं है। जून एंड में अगर मैं बहुत जल्दी जल्दी ये सारा प्रोसेस कराए तो जून एंड में हो सकता है, या फिर पेपर बेटा मोस्ट प्रोबेबली जुलाई की स्टार्टिंग में होने के चांसेस हैं। तो मोटा मोटा तुम समझ गए हो, जून एंड में बेटा मुझे बहुत कम चांसेस लग रहे हैं क्योंकि इससे 50 डेज नहीं हो पा रहे। अगर मेरी मानेंगे तो पेपर का जो एक्सपेक्टेड डेट आएगा that is going to be July starting. मैंने ऐसा क्यों लिया, मैंने बफर इसीलिए लिया because, because बेटा, आ, ये बहुत बड़े मास लेवल का पेपर है, पेपर ऑफलाइन हो रहा है इस साल, ऑनलाइन तो नहीं हो रहा, ये क्लैरिटी मुझे आने वाले समय में डेफिनेटली ऑनलाइन में शिफ्ट हो जाएगा, लेकिन अभी क्या हो रहा है, ऑफलाइन हो रहा है। तो ऑफलाइन पेपर में इतने सारे सेंटर्स में पेपर भिजवाना, कोऑर्डिनेट करना, you know it's a huge work that demands time. तो इसीलिए पेपर जून में नहीं, पेपर कभी ना कभी जुलाई में होगा, या फिर अगर वो पूरा टाइम लेकर करते हैं आपका तो पेपर बेटा आपकी अगस्त स्टार्टिंग में भी हो सकता है। तो जुलाई अगस्त is the time for NEET examination. लेकिन अब आप तैयारी कैसे करेंगे, मैं दो तरीके के तैयारी के मोड बताऊंगी, एक बताऊंगी जो बोर्ड्स दे रहे हैं, एक बताएंगे जो बोर्ड्स नहीं दे रहे, या फिर जो बोर्ड्स नहीं दे रहे या तो ड्रॉपर हैं या फिर उनके बोर्ड्स किसी और बोर्ड से हो चुके हैं, बिहार बोर्ड जैसे अभी अभी खत्म हुआ है। क्या स्ट्रैटेजी रहेगी भैया? जो तो बोर्ड्स नहीं दे रहे हैं, जिन्होंने सिर्फ neet फोकस करना है, अपना टारगेट ये सोच के चलिए कि पेपर आपका कब हो सकता है, जून के एंड में या फिर जुलाई के स्टार्टिंग में। जुलाई के स्टार्टिंग में कभी भी हो सकता है। यानी कि क्या आप लोग जून का इंतजार करेंगे? नहीं करेंगे। आप इंतजार किसका करेंगे? आप इंतजार किसका करेंगे? सिर्फ मार्च का करेंगे या फिर मिड ऑफ अप्रैल। अपना सिलेबस कंप्लीट करने पर पूरा फोकस लगा दो। मार्च थर्टीएथ, थर्टी फर्स्ट या फिर फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल तक अपना सिलेबस पूरा डन कीजिए। बचा हुआ टाइम आप किसको देंगे? रिवीजन को देंगे। सिलेबस बेटा जून तक नहीं खींचना चाहिए, आपका सिलेबस 15 अप्रैल से पहले पहले मतलब डन हो जाना चाहिए। अब जो बच्चे बोर्ड भी दे रहे हैं, जो बच्चे neet भी दे रहे हैं, जिन्होंने सीबीएसई बोर्ड भी देना है, neet भी देना है, उन बच्चों के लिए मेरी यही दरख्वास्त है कि आप प्लीज़ बोर्ड को अलग कंसिडर मत करिए। मैं मानती हूँ कि 20 अप्रैल से लेकर आपका जो फिफ्टींथ मई का टाइम है वो चला जाएगा, उसको मैंने माइनस कर दिया आपकी प्रिपरेशन में से, लेकिन उससे पहले और बाद का टाइम हम अच्छे से यूज़ करते हैं। आप लोग क्या कर सकते हैं, अभी जो सिलेबस आपका neet में, जो सिलेबस आपका बोर्ड्स में नहीं आ रहा है, यानी कि क्लास इलेवेंथ का सिलेबस, प्लस टर्म वन का सिलेबस, ट्वेल्थ की टर्म वन का सिलेबस। ये सिलेबस बेटा इस टाइम पर साथ साथ रिवाइज करते रहिए, उसके सेशंस देखते रहिए। मेरी क्लासेस चल रही हैं तीन बजे, साढ़े पाँच बजे यूट्यूब पर, free of cost. You can complete your eleventh and term one syllabus, क्योंकि यार ये भी neet में आ रहा है, ये अभी ही कर सकते हो, बाद के लिए नहीं छोड़ना। neet cbse के बाद आपको समय नहीं मिलेगा, ठीक है। अब फिर टर्म टू का कब करेंगे बेटा? टर्म टू आप मेरी क्लासेस लगाइए, मतलब लाइव क्लास से अटेंड कीजिए, और उसके बाद सीधा बेटा बोर्ड्स का जो टाइम होगा तब सब बच्चे पढ़ते ही हैं, उतना पढ़ना सफिशिएंट है, क्योंकि अगर तुमने neet के लिए तैयारी कर ली तो बोर्ड्स बेटा आपके ऑटोमेटिकली हो जाएंगे, क्योंकि बोर्ड्स में कम आता है। एनसीईआरटी मतलब बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड पूछते हैं। जो बच्चा neet की एक्सटेंसिव प्रिपरेशन कर चुका है वो बोर्ड्स तो बेटा आसानी से दे देगा। तो बोर्ड्स के बाद क्या करेंगे? बोर्ड्स के बाद हम पेपर, अ, अपना सिलेबस कंप्लीट नहीं करेंगे, सिलेबस टारगेट हमारा पहले ही है। बोर्ड्स के बाद हम बहुत सारे रिवीजन करेंगे, मॉक टेस्ट देंगे और प्रिपरेशन को इस तरीके से रिवीजन के वे में आगे बढ़ाएंगे। तो I hope the strategy is clear. अब इस सारी स्ट्रैटेजी में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आती है कि यार प्रैक्टिस कहाँ से कर रहे हो, क्या तुमने कोई अच्छी Test Series ज्वाइन करी हुई है कि नहीं करी हुई। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बच्चे रियलाइज नहीं करते। Theory theory theory, boards is also एक तरीके से थ्योरी, बट एक Test Series NEET based Test Series आप सबके पास होनी चाहिए, चाहे आप अभी ट्वेल्थ में हैं, चाहे ड्रॉपर हैं, या फिर इलेवेंथ में भी हैं अगर मुझे देख रहे हैं तो। बेटा एक मैं Test Series आपको सजेस्ट करती हूँ, which is one of the best Test Series, which is called as UA Lite Test Series. UA Lite बेटा एक Test Series है, प्लस साथ में Question Bank है। ये 2022 के लिए भी लॉन्च हो रहा है, 2023 के लिए भी। इसमें तुम्हें मॉड्यूल वाइज टेस्ट मिल जाएंगे, ठीक है। हमने सेट्स बनाए हुए हैं, अ, क्वेश्चन, अ, आपके चैप्टर्स को लेकर। इसमें आपको फुल सिलेबस मॉक टेस्ट भी मिल जाएगा। तो ये Test Series की हेल्प से आप अपना सिलेबस कंप्लीट कर पाएंगे। फॉर एग्जांपल फर्स्ट मॉड्यूल का टेस्ट मैं आपका रख दूं फर्स्ट मार्च को, यार वैसे पढ़ने की मोटिवेशन नहीं आती है, लेकिन अगर तुमको पता है कि हाँ सामने टेस्ट आने वाला है, फर्स्ट मार्च को टेस्ट है, टेस्ट है, तुम्हें मोटिवेशन आएगी। और ये Test Series बेटा one of the best educators ने डिज़ाइन की गई है। Unacademy की पहली Test Series है, पूरी दिल जान लगा दी है हमने इसको बेस्ट neet लेवल का बनाने में। So you can join this Test Series. Test Series को ज्वाइन करने के लिए आप लोग कोड यूज कर सकते हैं। कोड आपको मैं बता रही हूँ, that is going to be SEEPLIVE। Link मैं डलवा देती हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तैयारी अब जोरों शोरों से शुरू हो जानी चाहिए, क्योंकि अब क्लैरिटी मिल गई है कि paper somewhere end of June या फिर जुलाई में ही होने के चांसेस हैं। जून से पहले नहीं हो सकता है, आपको पता चल चुका है। तो अपनी तैयारी उसी हिसाब से करिए एंड प्लीज़ अब फोकस हो जाइए। इधर उधर रैंडम वीडियोस देखने की जरूरत नहीं है। हर बच्चे की अपनी कैपेबिलिटी होती है, अपना पोटेंशियल होता है, उसके अकॉर्डिंग पढ़ाई करिए। Best of luck.